taxheal.com के यूट्यूब चैनल पर मैं CA satbir singh आपका स्वागत करता हूं। रेगुलर अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना ना भूलें ताकि जैसे ही हम कोई नया अपडेट डालें आपके पास इमीडिएटली यह अपडेट पहुंच जाए। CBIC ने GST act के अंतर्गत TCS पर अपडेटेड FAQs को रिलीज़ किया है। यह है अपडेटेड FAQ जो कि CBIC ने रिलीज़ किए हैं, जो कि 30 नवंबर 2018 तक अपडेट किए गए हैं। इसमें जो वर्ड रेड में हाईलाइट किए गए हैं उन्हें CBIC ने अमेंड किया है, यानी कि नए वर्ड जो हैं वो डाले हैं। जैसे कि यदि ecommerce operator के पोर्टल पर अनरजिस्टर्ड सप्लायर सर्विसेज की सप्लाई करता है तो क्या उसके ऊपर भी TCS काटना होगा। इसे CBIC ने क्लैरिफाई किया है कि कोई भी व्यक्ति यदि गुड्स या सर्विस ecommerce operator के थ्रू सप्लाई कर रहा है तो उसकी पेमेंट पे TCS काटना है। लेकिन यहाँ पे सरकार ने नोटिफिकेशन नंबर 65/2017 इशू किया था, जिसमें कि कहा गया था कि यदि कोई व्यक्ति सर्विसेज की सप्लाई कर रहा है उन सर्विसेज को छोड़कर जो कि सेक्शन 9 सब सेक्शन 5 के अंतर्गत मेंशन की गई हैं ecommerce operator के प्लेटफॉर्म पे, तो उसे GST act के अंतर्गत रजिस्ट्रेशन लेने की आवश्यकता नहीं है यदि उस व्यक्ति की टर्नओवर 20 लाख रुपया से ज़्यादा नहीं है या फिर 10 लाख रुपया से ज़्यादा नहीं है और वह स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स में है। इस प्रकार यदि यह सप्लायर ecommerce operator के पोर्टल पर सर्विसेज की सप्लाई करते हैं तो उनकी पेमेंट से TCS नहीं कटेगा। इसके अलावा क्वेश्चन नंबर 8 जो है उसमें भी यहाँ पे अमेंडमेंट की गई है, यानी कि जो कि यह कहता था कि क्या ecommerce operator को हर स्टेट और यूनियन टेरिटरी में रजिस्ट्रेशन लेनी होगी। इसके लिए यहाँ पे अमेंडमेंट की गई है कि हर स्टेट और यूनियन टेरिटरी में एक एडमिनिस्ट्रेटिव जुरिडिक्शन को नोटिफाई किया गया है, जहाँ पे कि ecommerce operator का बिजनेस तो है स्टेट और यूनियन टेरिटरी में लेकिन फिजिकल प्रेजेंस नहीं है। उस केस में ecommerce operator की रजिस्ट्रेशन के लिए एक प्रॉपर ऑफिसर को नोटिफाई किया गया है हर स्टेट और यूनियन टेरिटरी में। इसी प्रकार ही क्वेश्चन नंबर 9 में भी यानी कि फॉरेन ecommerce operator के लिए भी यही वर्डिंग डाली है जो हमने अभी डिस्कस की है। इसके अलावा CBIC ने क्वेश्चन नंबर 30 यहाँ पे इंसर्ट किया है, जिसमें कि कहा गया है कि ecommerce operator ने अक्टूबर 2018 के अंतर्गत TCS तो काट लिया है लेकिन रजिस्ट्रेशन नहीं ले पाए हैं, तो उस केस में यह डिटेल किस प्रकार दिखानी है GSTR 8 में। इसे CBIC ने क्लैरिफाई किया है कि ecommerce operator इस केस में यानी कि जहाँ पे कि उन्होंने अक्टूबर 2018 के अंतर्गत TCS तो काट लिया है लेकिन रजिस्ट्रेशन नहीं ले पाए हैं, उस केस में वह यह डिटेल अक्टूबर 2018 की अपनी फर्स्ट रिटर्न में दिखा सकते हैं GSTR 8 में, जब वह यह रिटर्न अपनी फाइल करेंगे रजिस्ट्रेशन लेने के बाद। इन FAQs का लिंक इस GST news की वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है।
GST पर नई बुक्स मार्केट में आ गई हैं। इन बुक्स को रेफ़र करने के लिए लिंक इस GST news की वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। यदि आप GST के कंसेप्ट्स को समझना चाहते हैं या फिर GST के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप Unacademy पर जाकर मेरी प्रोफाइल में वीडियोस को चेक कर सकते हैं, जिसका लिंक है GST news की वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी दिया है। और आप Unacademy की लर्नर ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक है GST news की वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। GST, tax और फाइनेंस के रेगुलर अपडेट के लिए आप taxheal की मोबाइल ऐप को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। आज की GST की न्यूज़ आपको कैसी लगी इसके बारे में हमें बताएं। लाइक करें और शेयर करें। जितना अधिक आप लाइक करते हैं और शेयर करते हैं उतनी ही अधिक हमें प्रेरणा मिलती है कि हम और भी अधिक अच्छी GST की न्यूज़ आप तक पहुंचा पाएँ। यदि आप GST से रिलेटेड रेगुलर अपडेट्स अपनी ईमेल आईडी पर मंगवाना चाहते हैं तो आप हमारे न्यूज़लेटर को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसका लिंक इस GST news की वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। यदि आप हमारे प्रीवियस GST news को सुनना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट को रेफर कर सकते हैं।